हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो आज मैं ट्राई कर रही हूँ भुना चिकन racipe. तो मैंने लहसुन ले लिया, अदरक ले लिया, धनिया थोड़ा सा काट लिया और फ्रेश दही ले लिया चिकन को मैरिनेट करने के लिए। तो मैं सबसे पहले मैंने कुछ मसाले ले लिए जो मैं आपको सीक्वेंस वाइज बताती रहूँगी कि मैंने जो जो डाला है। तो सबसे पहले मैंने एक मिक्सर के जार में अदरक, लहसुन और दो से तीन हरी मिर्च लेके उसका पेस्ट बना लिया, जो कि आप देख सकते हैं थोड़ा सा थिक पेस्ट था। फिर मैंने लगभग वन के जी एक किलो के आसपास चिकन होगा, उसमें दही डाला। अच्छे से वॉश करने के बाद चिकन को उसमें दही डाला और नॉर्मल हल्दी, नमक, मिर्च मसाले डालने के बाद उसमें थोड़ा सा धनिया डाला और जो मैंने अभी पेस्ट रेडी किया था अदरक लहसुन का और हरी मिर्च का, वो उसमें डाल दिया। वो सब डालने के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाला, सरसों का तेल। तो ऑयल डालने के बाद मैंने उसको अच्छे से मैरिनेट किया, क्योंकि मैं भुना चिकन बना रही हूँ तो इसमें जो चिकन है उसको लगभग एक से डेढ़ घंटे के लिए मैरिनेट किया जाता है। और मैंने देखा कि अच्छे से चिकन में पूरा मसाला लग लग गया है। अब मैं इसको लगभग एक से डेढ़ घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख दूँगी, जिससे जो उसका टेस्ट है वो अंदर तक अच्छे से आए और ये पकने के बाद काफ़ी जूसी और अच्छा उसका फ्लेवर लगता है। फिर मैंने इसको लगभग एक से डेढ़ घंटे के लिए रख दिया था और आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके का हो गया है। फिर मैंने साइड में अगर एक किलो चिकन था तो लगभग 200 ग्राम प्याज लिया और मैंने आज डिसाइड किया कि मैं आज भगोने में बनाऊंगी, कढ़ाई में नहीं बनाऊंगी, भगोने में ट्राई करती हूँ। तो मैंने 200 ग्राम प्याज लिया, फिर अच्छे से भगोना चढ़ाने के बाद मैंने उसमें सरसों का तो तेल डाल दिया। तो मस्टर्ड ऑयल डालने के बाद मैंने फटाफट से गैस की फ्लेम को थोड़ा सा मीडियम करने के बाद नॉर्मल खड़े मसाले डाल दिए। मसालों ने जैसे ही अपना थोड़ा सा फ्लेवर छोड़ दिया, आप देख सकते हैं मसाले कितने अच्छे से उसमें चटक रहे हैं। उसके बाद मैंने जो प्याज काटा था वो प्याज डाल दिया और प्याज को काफ़ी अच्छे से मैंने इसमें पकाया जब तक प्याज का जो कलर है वो लगभग ब्राउन ना हो जाए। तो प्याज को थोड़ा सा पकने में टाइम लगता है। तो मैंने लगभग 200 ग्राम प्याज लिया था और इसको धीरे धीरे स्लो फ्लेम पे मैं चला रही थी जब तक ये ब्राउन ना हो जाए। साथ ही साथ मैं अपनी चाय एंजॉय कर रही थी और मेरी मेड काम कर रही थी, मैं उसको भी देख रही थी। फिर प्याज को थोड़ा सा भुनने में टाइम लगता है और आज मैंने सोचा कि चलो चिकन थोड़ा सा डिफरेंट वे में बनाते हैं। और मेरे पास थोड़ा सा जो पेस्ट बचा था अभी जो मैंने बनाया था अदरक लहसुन का, वो भी मैंने इसमें डाल दिया था। और वैसे मैं कभी टमाटर नहीं डालती हूँ, आज से पहले मैंने जब जब भी चिकन बनाया मैंने कभी भी आ, मतलब नॉन वेज में टमाटर नहीं डाले। आज मैंने फर्स्ट टाइम टमाटर डाले हैं इसमें, दो टमाटर। और टमाटर को गलाने के लिए मैंने इसमें ऊपर से आ, नमक डाला अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो आप जितना खाते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल सकते हैं, जिससे टमाटर जल्दी से ईजिली गल जाए। तो टमाटर मैंने डाले, उसके बाद फिर से मैंने चलाना स्टार्ट कर दिया, जिससे एक अच्छी सी उसमें टमाटर का पूरा अच्छे से फ्लेवर आ जाए। और आप देख सकते हैं उसकी थोड़ी जो ग्रेवी की थिकनेस है मसाले की, और इतने अच्छे से इतना मस्त खुशबू आ रहा था मसालों का, खड़े मसालों का। आ, फिर मैंने इसमें एक चम्मच हल्दी और चार चम्मच भर के धनिया पाउडर डाल दिया। उसके बाद मैंने लाल जो कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है वो डाला लगभग तीन से चार चम्मच कलर के लिए। बाकी जो भी मैं, जो भी मतलब स्पाइसी फ्लेवर है, मैं ऑलमोस्ट काली मिर्च और हरी मिर्च से ही करती हूँ। तो मैंने अच्छे से इसमें मसाला डाल दिया सारा, हल्दी, नमक, मिर्च, धनिया और थोड़ा सा पानी डालने के बाद अच्छे से इसको पकाया। अब मैं आज पहली बार भुना चिकन ट्राई कर रही हूँ तो पता नहीं कैसा बनता है। जब बनेगा तो फाइनल प्रेजेंटेशन आपके सामने होगी। तो फिर मैंने इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डाल दिया और साइड में मेरे चावल भी बन रहे थे। तो आप देख सकते हैं ये जो मसाला है अभी मतलब पका नहीं है, क्योंकि इसकी जो ग्रेवी है वो थोड़ी क्रीमी टेक्सचर की होती है। तो उसके बाद मैंने इसमें घी डाल दिया और सर्दियों में घी जम जाता है तो वो इतना हार्ड हो गया था तो मैंने इसमें इसलिए डाल दिया कि इसी टाइम अच्छे से घी पूरे मसाले में मिल जाए और उसका अलग ही फ्लेवर उसमें ऐड हो जाए। तो बस फिर मैंने मसाले को अच्छे से चलाया, अभी भी थोड़ा कच्चा है, जब तक वो अच्छे से चिपकने ना लगे और उसका कलर थोड़ा सा ब्राउन ना हो जाए। तो बस आ, मसाले को अच्छे से चलाते हुए मैंने देखा कि जो मेरा चिकन है वो बहुत अच्छे से मैरिनेट हो चुका था एक से डेढ़ घंटे। तो मैंने उसमें आ, मसाले में पूरा अपना चिकन एक से डेढ़ एक से डेढ़ के जी लगभग एक ही के जी था आ, एक किलो चिकन था ये। तो मैंने मसाले में डाल दिया और पूरा मसाला अच्छे से आ, उसमें ऐड कर दिया। और थोड़ा सा मेरे पास मिंट और धनिया था तो वो भी मैंने ऊपर से डालने के बाद अब जो चिकन ऐड किया, उसको मैं कंटिन्यू स्टर करती रहूँगी जब तक वो अच्छे से भुन ना जाए, क्योंकि वो जितना अच्छे से भुनेगा उसका टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छे से, क्योंकि ऑलरेडी मैरिनेट है तो उसको जितनी हम भुनाई करेंगे उसके अंदर सारे मसाले का फ्लेवर जाएगा। तो बस लगभग चिकन को मैंने भूना और इतने अच्छे से थोड़ा थिक हो गया तो मैंने अब उसको पकने के लिए उसमें लगभग एक कप पानी डाल दिया, जिससे थोड़ा सा जो उसका उसकी ग्रेवी है वो थोड़ी सी स्मूथ हो जाए, बहुत थोड़ी हार्ड सी थी। यहाँ मेरे पति देव मेरे ऊपर चिल्ला रहे थे कितने सारे फ्रूट्स पड़े हैं और मुझे सर्दियों में फ्रूट्स बिल्कुल अच्छे नहीं लगते तो अब बिल्कुल लेके नहीं आऊँगी मार्केट से। अब मेरा जो चिकन है बिल्कुल स्लो फ्लेम पे मैंने चढ़ा के छोड़ दिया था, जिससे वो अच्छे से पक जाए, थोड़ा सा गल जाए, क्योंकि जो भुना चिकन होता है वो थोड़ा सा लटपटा टाइप का होता है मतलब ग्रेवी में पूरा आ, क्या बोलूँ? <laughs> फिर उसके बाद मैंने ऊपर से उसमें धनिया और कसूरी लाल मिर्ची कसूरी में मिर्ची कह रही हूँ कस्तूरी मेथी हाँ कस्तूरी मेथी तो होता है तो वो डाल दिया। अभी एक्चुअली मैं ट्राई कर रही हूँ तो इतने अच्छे से मतलब मैं कभी कभी भूल जाती हूँ कैमरे में जो शूट कर रही होती हूँ, क्योंकि एक हाथ से मैं शूट कर रही होती हूँ, एक हाथ से बना रही होती हूँ। तो आगे जाके मेरे वीडियोस थोड़े से इम्प्रूव होंगे। तो फाइनली मेरी जो सब्ज़ी है वो तैयार हो गई, जो कि बहुत अच्छी लग रही थी। फिर ये मैंने अपने पतिदेव का टिफ़िन रेडी कर दिया, इसमें चावल, चिकन और चपाती रख दी। बहुत टेस्टी बना था। तो आपको मेरी racipe कैसी लगी प्लीज़ बताइएगा। तो thank you everyone, thanks for watching my video, thank you. मैं तो ऐसी बनाती हूँ, आप कैसे बनाते हैं प्लीज़ कमेंट।